Welcome back guys. यार आज हम बात करेंगे कि मल्टीलेवल इनहेरिटेंस क्या होती है, ठीक है। हमने सिंगल लेवल मल्टीपल देख लिया था, तो मल्टी लेवल क्या होती है कि आपके पास में आ, कोई बेस क्लास है, ठीक है, उस क्लास को क्लास इनहेरिट कर रही है। अब हमारी क्या हुई, एक बेस क्लास, एक हमारी इनहेरिटेड क्लास, ठीक है, या फिर डिराइव्ड क्लास, ओके। तो अब उस डिराइव्ड या सब क्लास को हम किसी और क्लास के थ्रू एक्सेस कर रहे हैं, यानी अब वो हमारी इंटरमीडिएट बेस क्लास बन गई है और उसके नीचे वाली क्लास है वो हमारे सब क्लास बन गई है। तो ऐसे में जैसे कि यहाँ पे लिखा है कि have intermediate base classes, sorry, ओ चलो अब एग्जांपल से देख लेते हैं, ठीक है, समझ लेते हैं प्रॉपरली। लेट्स से यार ग्रैंडपा नाम की एक क्लास है, ठीक है, जस्ट कंसेप्ट समझने के लिए, इसका रियल लाइफ कोई एग्जांपल नहीं है, ठीक है। uh, इसके पास में एक प्रॉपर्टी है मेन नेम, ठीक है, uh, कोई से एक नेम लेते हैं, जैसे मैं अपने ग्रैंडपा के ले लेता हूँ mister Sukhdev Singh, okay, and surname यहाँ पे दे देते हैं मान, ओके। अब एक और क्लास है पापा या डैड, ठीक है, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब ये पापा क्लास ग्रैंडपा को इनहेरिट कर रही है, ठीक है, तो यहाँ पे हम ग्रैंडपा लिखेंगे, ओके। तो पापा का नेम यहाँ पे है mister Harmeet Singh, okay. Surname की हमें यहाँ ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ऑलरेडी क्या हो रहा है कि हम ग्रैंडपा को इनहेरिट कर रहे हैं, तो सर नेम क्या आ जाएगा यहाँ पे, मान, और ये नेम जो हमारा है ये ओवरराइट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ग्रैंडपा का अपना नेम है और यहाँ पापा का अपना नेम है, okay. Now in the last class मैंने एक और क्लास बनाई मी, ठीक है, और ये क्लास हमारी पापा को इनहेरिट कर रही है, ओके ओके। और मैंने यहाँ पे नेम दे दिया इंद्रजीत, ठीक है, सर नेम मैंने भी यहाँ पे नहीं पास किया। नाउ यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम मी का एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, ठीक है। लेट्स से मैंने यहाँ बनाया इंद्रजीत, ओके, मी। तो यार अगर हम यहाँ पे लिखेंगे इंद्रजीत डॉट नेम, ठीक है, इसे प्रिंट करेंगे, लेट्स से प्रिंट ही कर लेते हैं, प्रिंट किया इंद्रजीत डॉट नेम, ठीक है, और मैंने इसे रन किया तो यहाँ पे नेम आ गया इंद्रजीत, ठीक है। अगर हम सर नेम एक्सेस करने की कोशिश करें, आ, मैंने यहाँ पे लिखा इंद्रजीत डॉट सरनेम, ठीक है, या फिर हमने ऊपर की लाइन में ही प्रिंट कर दिया कॉमा इंद्रजीत डॉट सरनेम, ठीक है, और इसे रन किया तो यहाँ पे पूरा आ गया इंद्रजीत मान। कैसे आया ये? क्योंकि हमने मल्टीलेवल इनहेरिटेंस यूज़ किया। मल्टी लेवल मतलब एक base class, intermediate base class, then child class या फिर सब क्लास या डिराइव्ड क्लास, ठीक है।
अब एक बार फिर से देख लेते हैं कि यहाँ पे चल क्या रहा है। देखो एक क्लास थी जिसके पास में एक नेम प्रॉपर्टी थी, एक सरनेम प्रॉपर्टी थी, ठीक है। अब उस क्लास को एक और क्लास ने इनहेरिट किया, ओके। अब क्या हुआ कि इस क्लास के पास में जो हमारी ग्रैंडपा क्लास की प्रॉपर्टी थी नेम एंड सरनेम, वो दोनों आ गई, ओके। लेकिन नेम को हमने ओवरराइट कर दिया। अब नेम के अंदर है मिस्टर हरमीत सिंह, लेकिन सर नेम के अंदर अभी भी मान है, राइट। तो यहाँ पे मैंने एक और क्लास बनाई मी, जो हमारी उसके ऊपर वाली यानी पापा क्लास को इनहेरिट कर रही है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास में नेम को हमने ओवरराइट कर लिया, लेकिन सर नेम हमारा वही ऊपर से चला आ रहा है, ओके। इस टाइप की इनहेरिटेंस को बोलते हैं multi level inheritance. So that's all for this video guys, thank you, bye bye.